नमस्कार मैं हूँ आपके साथ प्रियांशी के सरवानी आप देख रहे हैं खबरे इंडिया आज की मुख्य हेड्लाइन डेमोक्रेटिक लिपब्लिक ओफ कॉंगो में माउंट न्यारा गोंगो ज्वाला मुख्य में हुआ विस्वोड दुनिया का सबसे तेज जमीन वाला जानवर चीता भारत में मत प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में नवंबर 2021 में लाया जाएगा अब खबरे विस्तार से कॉंगो लोगतांत्रिक गंडाची की सरकार ने ज्वाला मुख्य माउंट न्यारा गोंगो के फटने के बाद कॉमा शहर के लिए गनिकासी उर्चना शुरू की है आपको और बताएं तो माउंट न्यारा गोंगो ज्वाला मुख्य कॉमा से 10 किलो मीटर दूर इस्तित है इस्विस फोर्ट के बाद इसने हजारों निवासियों को बहुत भैबीत कर दिया है इसलिए वे अब पूर में रवांडा की और भाग रही है यह ज्वाला मुख्य आकरी पार 2002 में फटा था और इसमें 200 लोग मारे गए थे इसने 1.2 लाख लोगो को बेखर कर दिया था माउंट न्यारा गोंगो या दुनिया के सबसे सक्रीर और खतरनाग ज्वाला मुख्यों में से एक है विरुंगा पर्वत में इसकी उचाई 3470 मीटर है जो अलबर्टीन रिफ्ट से जुड़े है यह ज्वाला मुख्य कोंगो लोगतांत्रिक गर्णाज में विरुंगा राश्ट्री उद्यान के अंदर इस्थित है इस ज्वाला मुख्य का मुख्य क्रेटर लगबग 2 किलोमेटर चोड़ा है और इसमें लावा जील शामिल है नियारा गोंगो और न्यामुरा गिरा अफरिका में 40 प्रदिशत एदिहासिक ज्वाला मुख्य विस्वोट के लिए जिम्मेदार है विरुंगा राश्ट्री उध्यान के बारे में बात करें तो यह राश्ट्री उध्यान कॉंगो लोकतांत्रिक कंडराज के पूर्वी भाग में अलवटीन रिफ्ट घाटी में इस्तित है इसे 1925 में खोला गया था यह अफ्रिका का पहला संरक्षित छेत्र है इसे 1994 से खत्रे में विश्व विरासत की सूची में सूची बद्ध किया गया है दुनिया का सबसे तेज जमीन वाला जामर चीता भारत में फिर से लाया जाएगा चीता को मद्ध प्रदेश की कुनो नेशनल पार्क में नवंबर 2021 में लाया जाएगा इसे फिर से क्यों पेश किया जा रहा है भारत ने अपना आकरी चीता 1947 में 36 गण में देखा था आकरी चीता की मित्यों के बाद 1992 में इसे विलुप्त घोशित कर दिया गया था भारत के सर्वोच न्याले ने भी जनवरी 2020 में अफ्रिकी चीतों को भारत में एक उप्यूक्त आवास में एक प्रयोग के रूप में पेश करने के लिए अपने मन्जूरी देदी थी या देखने के लिए कि क्या वे पर्यवरण के अनुकूल हो सकते हैं इस प्रकार चीता री इंट्रोडक्शन प्रोजक्त भारती वन जीवन संस्थान द्वारा तयार की गई थी आये अब जानते हैं कि इसे फिर से कैसे पेश किया जाएगा मत्य प्रदेश ने करीब 10 चीतों के लिए बाड़ा बनाने की प्रक्रिया शुरू की थी इसमें 5 मादा भी शामिल है उन्हें दक्षन अफरिका से लाया जाएगा कुनो राश्ट्री उद्ध्यान का चैन क्यों किया गया कुनो चंबल छेतर में इस्तित हैं ये 750 वर किलो मीटर के छेतर में फैला हुआ है इस पार्क में चीतों के लिए अनुकूल वातावरण है या एक संरक्षिक छेतर है जिसमें चार सींग वाले म्रिक, नील गाय, चिंकारा, चित्तिदार हिरन और जंगली सुवर की काफी आबादी है इस प्रकार इस पार्क में चीतों के लिए अच्छा शिकार उपलब्ध है चीता अफ्रिका और मत इरान का मोल निवासी है या 80-128 किलोमीटर प्रती घंडी के रफ्तार से दोड़ सकता है चीता को International Union for Conservation of Nature की खत्रे वाली प्रजातियों की रेस्ट लिस्ट की कमजोर श्रेडी में सूची बद्ध किया गया है ऐसा इसलिए है क्योंकि इसकी जिन संक्या घटकर एकत्तर सो हो गई है या मुख्य रूप से अफ्रिकी सवाना में पाए जाते हैं आज की रिपोर्ट में बस इतना बाकी के खबरों के लिए बने रहे खबरे इंडिया के साथ